नमस्कार, मैं मोहम्मद आसिफ और आप देख रहे हैं SPN9news। इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं हमारे सहयोगी शशांक। शशांक, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
जी।
और आज हम लोग चर्चा करने वाले हैं कि गुजरात में जो इस्तीफा हुआ है विजय रूपानी का, लेकिन उसके बाद जो कल मंत्री मंत्रिमंडल का जो है शपथ होने वाला था वो भी टल गया, तो आखिर क्यों? दूसरा ये कि इस्तीफा होने के तुरंत ही बाद congress पार्टी बहुत ज़्यादा ही एक्टिव हो गई है, तो आखिर ऐसा क्यों? हार्दिक हार्दिक पटेल लगातार जो है हमला कर रहे हैं भारतीय जनता पार्टी पे, तो ये क्यों कि इतना जल्दी सक्रियता क्यों, इससे पहले कहाँ थे? और आखिर में एक सवाल है जिस पे हम लोग चर्चा करेंगे कि आखिर यूपी के चुनाव में ये अब्बा जान का खतरनाक जहर जो है फैल चुका है और इस पर सियासत तेजी से हो रहा है, इस पर बात करेंगे कि आखिर ऐसा क्यों हो रहा है। शशांक, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
जी।
और सबसे पहला सवाल यही है कि गुजरात में जो हुआ वो बाखूबी आप जान रहे हैं, कल भी हम लोगों ने डिबेट किया इस पर, लेकिन अब सवाल ये है कि कल जो शपथ होने वाला था, मंत्रिमंडलों का जो है शपथ ग्रहण होने वाला था, वो आखिर नहीं हुआ, तो आपको क्या वजह लग, लग रहा है कि किस वजह से नहीं हुआ?
जी, जी। देखिए अ, जिस तरह से एक बड़ा बदलाव अचानक से किया गया, ऐसे में असंतुष्टि लाज़मी है। लगता है कहीं न कहीं पार्टी के अंदर जो विधायकों की या अ, मंत्रियों की स- असंतुष्टि है, वो आप अंतरकला बाहर तो नहीं आ रही है, लेकिन कहीं न कहीं एक मतभेद आपस में है और इस मतभेद को लेकर शायद ये अ, टाला गया है और शायद पार्टी के अंदर चर्चाएँ या गहन मंथन चल रहा होगा इस बात को लेकर, या ये भी कह सकते हैं कि और विचार किया जा रहा होगा कि किसको कौन-सा पद दिया जाए, कहीं कोई धड़ा अ, नाखुश ना हो जाए, इन सब बातों पर विचार-विमर्श किया जा रहा होगा।
हम्म, आपस में है, बिल्कुल
जो हालात हैं वो इसी बात को अ, बयां करते हैं और हालात के मद्देनज़र हम ये कह सकते हैं कि इ- इसी के कारण ये मंत्रिमंडल का जो शपथ था ये टल गया है।
वो टल गया। बिल्कुल हाँ, इसमें कोई शक नहीं है शशांक, मैं आपकी बातों से सहमत रखता हूँ, लेकिन एक सवाल शशांक बहुत गंभीर है और मुझे पता है कि इसका जवाब आपसे बेहतर कोई नहीं दे सकता।
जी।
अब सवाल ये है कि क्या जिस तरह से मंत्रियों का जो है इस्तीफा हो रहा है, गुजरात हो चाहे फिर वो उत्तराखंड हो या फिर तमाम राज्यों में हो, तो ये जो है भारतीय जनता पार्टी की हार नहीं मानी जा रही है, ये देश के गृह मंत्री अमित शाह की हार मानी जा रही है।
जी।
ये मुझे समझ में नहीं आ रहा क्यों?
देखिए, क्योंकि अगर चाणक्य की बात की जाए तो bjp के चाणक्य अमित शाह कहे जाते हैं।
हम्म,
ऐसे में अ, रणनीति फेल होना इसको कहेंगे, क्योंकि अगर आपको अ, 5 साल की एक सरकार से पहले ही कई अ, मुख्यमंत्री बदलने पड़ जाते हैं। अगर उत्तराखंड की बात करें, उत्तराखंड में भी चेहरे कई बदले गए, अभी गुजरात में चेहरा बदल दिया गया, मंत्रिमंडल का विस्तार दोबारा से अ, नए सिरे से किया जा रहा है। तो ये एक, एक तरह से कहीं ना कहीं एक प्रश्न चिन्ह खड़ा हो जाता है कि क्या नाकामी रही है, नाकामी के चलते ये सब किया जा रहा है, क्योंकि अभी भी कोई स्पष्ट बयान सामने नहीं आया है कि ये बदलाव आखिर क्यों किए जा रहे हैं। तो ऐसे में सवाल यही उठता है कि क्या आ, काम नहीं ठीक से हो पा रहा था, शीर्ष नेतृत्व को ये लगा कि ये सक्षम नहीं है। अगर सक्षम नहीं है तो क्या जो पुरानी रणनीति थी उस पर सवाल बनना लाजमी है, क्योंकि चाणक्य अमित शाह कहे जाते हैं, उनकी नीतियां हमेशा हमने देखा है चुनाव में सफल रही हैं। क्या ये नीतियां फेल थीं? ये बड़ा इस पे जी।
बिल्कुल, और इसी वजह से जो है लोग लोगों को लग रहा है कि ये जो है भारतीय जनता पार्टी के साथ साथ ये देश के गृह मंत्री अमित शाह की हार है, ठीक है। अब बात करते हैं शशांक का, वो है कि आखिर गुजरात में जब से विजय रूपानी का इस्तीफा हुआ है तो भारतीय जनता पार्टी में तो घमासान है ही कि अब कौन से विधायक मंत्री बनेंगे और कौन से मंत्री मुख्यमंत्री का तो खैर ऐलान हो गया कि भू, भूपेंद्र पटेल बनेंगे।
जी जी। जी।
लेकिन अब सवाल ये है कि उसके बाद जिस तरह से congress पार्टी की तरफ से सक्रियता दिख रही है, हार्दिक पटेल लगातार हमला बोल रहे हैं, तो मेरा पहला सवाल ये है कि हमला ने उन्होंने हमला जो उन्होंने किया वो तो मैं सवाल लूंगा ही, लेकिन पहला ये कि आखिर इतना तुरंत जो है अचानक सक्रियता होना congress पार्टी को, इस ये कौन सी राजनीति है?
जी। जी। देखिए, ये राजनीतिक रोटियां सेकने के लिए सभी पार्टियां मैदान में आती हैं और ऐसा कुछ गलत भी नहीं है हम कह सकते, क्योंकि देखिए मौका ये जो कहते हैं ना कि ये चूक अगर कहें तो bjp ने एक मौका दिया है मुख्यमंत्री बदल के, और उसका फ़ायदा विपक्ष यहाँ पे उठाने की कोशिश पूरी पूरी कर रहा है।
ओ बिल्कुल बिल्कुल।
हार्दिक पटेल भी सक्रिय हो गए हैं, लगातार हमलावर भी होते हुए दिखाई दे रहे हैं, तो कहीं ना कहीं ये मौका एक तरह से bjp ने दिया कि आपने मुख्यमंत्री का चेहरा बदला, मंत्रिमंडल का भी आप दोबारा से विस्तार कर रहे हैं, कई सवाल है जिनके जवाब नहीं है, तो ऐसे में मौका मिल जाता है सामने वाली पार्टी को, विपक्ष को मौका मिल जाता है कई सवाल उठाने का सत्ता से, और कहीं ना कहीं राजनीतिक लाभ भी इससे लेने की कोशिश की जा रही है, और जो लाजमी भी है। अगर आप विपक्ष में आपका काम ही यही है कि सरकार क्या कमियां कर रही है वो लेके आप सरकार से सवाल करें, तो ऐसे में हार्दिक पटेल का यहाँ आना और सवाल करना जायज़ भी है। लेकिन देखने वाली बात यह होगी क्या हार्दिक पटेल अपनी नीतियों को भी जनता तक पहुंचा रहे हैं या महज केवल मौके का फायदा उठाते हुए यहाँ पर दिखाई देते हैं।
हम्म हम्म ये बहुत बहुत बड़ी बात आपने कहा शशांक। एक सवाल और गुजरात मैटर पे करते हैं, फिर अब्बा जान का जिक्र करेंगे हम लोग।
जी।
अब वो ये कि हार्दिक पटेल ने ये कहा कि गुजरात में कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी हार रही थी, जिसकी वजह से वो इस्तीफा हुआ है। जिस तरह से आपने कहा कि मौका देकर चौका मार रहे हैं हार्दिक पटेल, तो क्या ये भी बयान उनका बेतुका ही है, चुनावी एक तरह से बयान है क्या?
जी।
क्योंकि हार रही है, इस्तीफा होना ये कुछ पच नहीं रहा, तो क्या लगता है कि उन्होंने जो कहा है कि congress पार्टी जो है जीत रही थी गुजरात में, यही वजह है कि विजय रूपानी का इस्तीफा, इसका क्या मायने निकाला जाए?
देखिए, जीत हार का फैसला करने वाले ना हार्दिक पटेल कोई हैं ना फिर कोई और पार्टी। जीत हार का फैसला हमारी जनता जनार्दन के ऊपर होता है, क्योंकि ये लोकतंत्र है, यहाँ जनता जिसको चाहेगी वो जीतेगा।
बिल्कुल बिल्कुल।
लेकिन हाँ, आपकी नीतियों में आपकी विफलता नज़र आती है, कहीं ना कहीं सवाल ये बन जाता है मुख्यमंत्री का चेहरा और मंत्रिमंडल बदलने के बाद कि क्या आप विफल रहे हैं, तो ये सवाल ज़रूर लाजमी है। जनता भी इस पर विचार ज़रूर करेगी कि जो चेहरा हमें पहले दिया गया वो बदल दिया गया, तो क्या इसके पीछे की वजह थी। कहीं अगर इसका नेगेटिव प्रभाव जनता पर पड़ जाता है तो ये मुश्किलें यहाँ पर bjp की गुजरात के अंदर बढ़ा सकता है।
हम्म बिल्कुल बिल्कुल।
लेकिन ये कहना बहुत जल्दबाजी होगी कि bjp हार रही थी, इसलिए ये ये वक्त बताएगा, ये जनता बताएगी, ये हम बताने वाले आ, कोई नहीं है, ना कोई पॉलिटिकल पार्टी बता सकती है, जनता का मूड है।
किसका जीत किसका हार है? हाँ, बिल्कुल बिल्कुल।
देखिए, अगर जनता पास करती है जो बदलाव किया गया है, अगर जनता पसंद करती है बदलाव को तो जनता जिता देगी। लेकिन अभी ये बात कहना बेहद ज़्यादा जल्दबाजी होगी। हाँ, लेकिन सवाल जनता के जहन में भी आ चुका है कि आखिर क्या ऐसी वजह है कि मुख्यमंत्री बदले जा रहे हैं। गुजरात में मुख्यमंत्री का चेहरा बदल दिया गया, सारे मंत्री बदल दिए जा रहे हैं। तो ये एक सवाल है जनता के अंदर कहीं ना कहीं, क्योंकि फैन फॉलोइंग अगर बात करें विजय रूपानी की भी थी तो विजय रूपानी के समर्थक भी काफ़ी सवाल कर रहे होंगे। वहीं जनता अब इस फैसले को किस तरह से देखती है, ये देखने वाली बड़ी दिलचस्प बात होगी इसमें।
यही सबसे बड़ा सवाल भी रहेगा क्योंकि गुजरात में भी चुनाव होने ही वाले हैं और उससे पहले लेकिन शशांक यूपी में चुनाव होने वाले हैं और यूपी में जनता के मुद्दों को छोड़कर आज तमाम नेता एक गैर जिम्मेदाराना टॉपिक पर जो है बहस छिड़ गया, सियासत शुरू हो गया।
जी। जी।
सीएम योगी ने जब से अब्बा जान वाले बयान दिए हैं उसके बाद से अब तरह तरह के जो नेता है इस पर सियासत करना शुरू कर दिया। कल जो है आ, आ, मैं लास्ट ही क्वेश्चन हमारा ये आखिरी सवाल है कि राकेश टिकैत जो बीकेयू के प्रवक्ता हैं, किसान आंदोलन करते हैं, आप जान रहे हैं कि कर रहे हैं वो अभी, तो उन्होंने कहा owaisi को लेकर कि owaisi जो है भारतीय जनता पार्टी के चचा जान है, तो आप इसको किस तरह से देखते हैं?
जी जी। जी जी। देखिए, बात अगर हम सीएम योगी की करें या फिर राकेश टिकैत के बयान की करें तो ये सब राजनीतिक सरगर्मियां हैं जो कि उत्तर प्रदेश के चुनावी माहौल अब तेज हो चुका है। ये बताता है कि चुनाव बेहद ज़्यादा नज़दीक आ गया है और बयानबाजी का दौर ये चलता रहेगा। अब आपको लगातार ऐसे बयान हर रोज़ नए नए बयान देखने को मिलेंगे। देखिए, सभी का एक एजेंडा है, सभी चुनाव में जनता को अपनी तरफ लुभाना चाहते हैं और ये बयान कहीं ना कहीं विपक्ष के ऊपर जो सामने आपके चेहरा है उसको कमज़ोर करने के लिए बयानबाजी का दौर चल रहा है। सीएम योगी आदित्यनाथ के बयान के ऊपर अगर नज़र डालें तो उन्होंने अब्बा जान कहकर, जो बार बार वो अब्बा जान कहकर संबोधित कर रहे हैं akhilesh yadav और मुलायम सिंह यादव समाजवादी पार्टी को, तो वो ये जताना चाहते हैं, हिंदू वोटरों के सामने एक तस्वीर रख देना चाहते हैं कि ये मुस्लिम हितैषी पार्टी है, इस तरह की तस्वीर बता देना चाहते हैं।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल। हम्म। एग्जैक्टली।
ये एक चुनावी कह सकते हैं आपकी टारगेट है या चुनावी एजेंडा इसको कह सकते हैं आप। वहीं राकेश टिकैत जो लगातार सरकार का विरोध कर रहे हैं, तीन कृषि कानून को लेकर काले कानून वो बता रहे हैं और लगातार विरोध कर रहे हैं। अब वो सरकार के खिलाफ उतर आए हैं। उत्तर प्रदेश में वो कई बार नारा लगा चुके हैं कि सरकार नहीं सुन रही है तो अब हम सरकार को हराने की तैयारी कर रहे हैं।
बिल्कुल बिल्कुल।
ऐसे में चचा जान वाला जो बयान है वो कहीं ना कहीं ये दर्शाना चाहते हैं कि bjp कहीं ना कहीं owaisi से मिली हुई है और ये साठगांठ है और राजनीति का खेल है।
हम्म।
तो सभी अपने अपने एजेंडे से लोगों तक अपनी अपनी बात पहुंचाना चाह रहे हैं, अपने अपने जो टारगेट है वो पूर्ण करना चाह रहे हैं।
हम्म। बिल्कुल, ये बहुत गंभीर रूप से आपने समझाया और बखूबी तरीके से बताया कि ये जो अब्बा जान का मैटर है ये एक्चुअल में एक नैरेटिव बनाने की कोशिश की जा रही है।
जी।
बहुत बहुत शुक्रिया शशांक हमें वक्त देने के लिए। अब देखना होगा कि आखिर गुजरात और यूपी में होता क्या है, ये धीरे धीरे देखते चाहिए कि राज नेता लोग किस तरह के घोल खिलाते हैं। फिलहाल के लिए इतना ही, बाकी खबरों के लिए देखते रहिए SPN9news। नमस्कार।